अगर आप FMCG चैनल सेल्स में हैं तो इस festival सीजन आने वाला है। festival सीजन में मैं आपको दो तीन टिप्स दूंगा जिससे आप अपने टारगेट को पूरा कर सकते हैं और अपनी टीम में नंबर वन की पोजीशन पे आ सकते हैं, या जो बड़े सीनियर हैं, कंपनी में बैठे हुए लोग हैं, उनकी नजरों में आ सकते हैं। आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी festival सीजन का टारगेट पूरा करने के लिए। festival सीजन में रेगुलर रेंज वाली प्रोडक्ट तो रहते ही रहते हैं, उसकी तो बिलिंग आपको करानी ही करानी है, वो भी बहुत बम्पर तरीके से। साथ ही कुछ गिफ्ट पैक भी आ जाते हैं। हर कंपनी आजकल गिफ्ट पैक लेके आ रही, चाहे वो साबुन सरफ हो, चाहे वो नमकीन बिस्किट हो, कुछ भी चीज, हर चीज में आपको गिफ्ट पैक के ऊपर बहुत फोकस रहता है कंपनी, क्योंकि एक इस festival सीजन में गिफ्ट पैक के तरीके से भी हम अपनी सेल्स को बढ़ा सकते हैं। अब बहुत सारी कंपनी के जो गिफ्ट पैक होते हैं वो जनरल ट्रेड में भी बिक जाते हैं, बहुत सारी कंपनी के जो गिफ्ट पैक होते हैं वो मॉडर्न ट्रेड में भी बिक जाते हैं। तो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं जनरल ट्रेड में सेल बढ़ाने का तरीका। मॉडर्न ट्रेड का तो सबको पता है कहां पर हमें प्लेस करना है, कैसे ऑर्डर लेना है, कहां कहां सेल होती है। तो जनरल ट्रेड में एक्चुअल में कोई फिक्स चीज नहीं होती कि ये जो गिफ्ट पैक है ये कहां पर बेचे जाएंगे। तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको कैसे बेचना है। देखो, हम लोग क्या करते थे हमारे एरिया में, हर एक एरिया में अगर आप थोड़ी भी सिटी इलाके में रहते हैं तो सिटी से बाहर या उसके आसपास में इंडस्ट्रियल एरिया होता है जो छोटा छोटा होता है, जिसको मॉडर्न ट्रेड बिल्कुल भी कवर नहीं करता। वहां पर 50 एम्प्लॉय, 100 एम्प्लॉय, 150 एम्प्लॉय होते हैं, इससे ज्यादा भी होते हैं, इससे कम भी होते हैं, कहीं कहीं 20-25 एम्प्लॉय भी होते हैं। तो अपना जो गिफ्ट पैक है, मैं खास तौर से उनको कहूंगा जो बिस्किट, नमकीन या कोई मिठाई है या खाने पीने वाली जो चीजें हैं, इसके अलावा क्रॉकरी का आइटम है, प्लास्टिक का आइटम है, बहुत सारे आइटम आप ट्राई कर सकते हैं। मैं उसके बारे में मना नहीं करूंगा, आपको ट्राई अपने लेवल से करना चाहिए, रिजल्ट मिलता ही मिलता है। डेली मार्केट करने के बाद कम से कम तीन फैक्ट्री, तीन कंपनियों में जरूर विजिट करें, दो तीन कंपनियों में जरूर विजिट करें। अगर हो सके तो उनका जो गूगल पे नंबर है उससे कॉल करके जाएं, क्योंकि जब आप फैक्ट्री में जाएंगे गेटकीपर आपको अंदर भी ले जाएगा, लेकिन अगर परचेज मैनेजर नहीं हुआ, मालिक अवेलेबल नहीं हुआ, तो आपका जाना बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए जब भी इस तरह की सेल करने जाएं, फैक्ट्री में, कैंटीन में, या कोई ऐसा ग्रुप है, कोई ऐसी कंपनी है, छोटा मोटा ऑफिस है जिसके पास 20-25 लोग हैं, वहां पर जब भी मीटिंग के लिए जाते हैं तो सबसे पहले कॉल कर लें। कॉल करके उनको अपने प्रोडक्ट के बारे में बताएं और फिर वहां पर दिखाने जाएं। मैं आपको बता रहा हूं कि डेली अगर दो या तीन लोगों से मिलेंगे अपनी मार्केट करने के बाद, अपनी मार्केट मैन है, उसके बाद ये चीज है। तीन लोगों से जरूर मिलेंगे डेली का, तो 20 दिन में भी मिलेंगे तो 20 या 60, 60 लोगों से मिल लेंगे, उसमें से दो या तीन भी डील फाइनल हो गई ना, 100 लोगों की, 25 लोगों की, 50 लोगों की, तो आपका काफी प्रोडक्ट वहां पर बिक जाएगा, जो आपके एक तरह से टारगेट ही पूरा हो रहा है। अगर आपने अच्छी कॉल करी, अच्छे लोग आपको मिल गए, तो वहां और भी ज्यादा बिक सकता है। मैं आपको बता रहा हूं, 60 लोगों से क्या होगा कि 60 लोगों को आप प्रोडक्ट दिखा के आएंगे, वो 60 लोग कई लोगों को बताते हैं और वहां से भी ऑर्डर आ जाते हैं। ऐसा हमारे साथ होता है, सबके साथ होता है। मैं ये एक्सपीरियंस से बता रहा हूं आपको ये करना है। साथ ही साथ अपने एरिया में कुछ ऐसी जगह देखिए कि जो आपके रेगुलर रिटेलर्स नहीं है, रेगुलर वो होलसेलर नहीं है, लेकिन वो गिफ्ट पैक बेचते हैं। आपको ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना है। अपने एरिया में भी आइडेंटिफाई करिए और अपने एरिया से थोड़ा सा बाहर यानी इंटीरियर में भी आइडेंटिफाई करिए, जो भी आपका एरिया है। साथ ही साथ अगर आप किसी मेट्रो सिटी में हैं तो वहां पर जो बाहर माल को भेजते हैं उनसे भी सप्लाई, उनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। देखो ये गेम है, यहां पर साम दाम दंड भेद सब चलता है। अगर आप बड़ी सिटी में, दिल्ली में हैं, एनसीआर में हैं, तो कटिंग तो बहुत होती है, इधर का माल उधर जाता है। तो मैं आपको खुल के कह रहा हूं कि गिफ्ट पैक में कोई भी कंपनी नहीं देखती कि कहां माल जा रहा है, कहां नहीं जा रहा। माल को बेचना है और अपने कंपनी की नजर में, बॉस की नजर में हीरो बनना है। लेकिन इसकी पहल, इसकी जो तैयारी होती है वो एक महीने पहले से ही नंबर जुटाने, फोन कॉल, ये सारी तैयारियां होती हैं। तो आप ये करके चलिए और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अपने फेस्टिवल सीजन में। इसमें क्या होता है कि डिस्ट्रीब्यूटर का बहुत सारा माल बच जाता है या उसका फंस जाता है, तो ऐसे गिफ्ट पैक वाले माल को कंपनी लेती नहीं है, वो यही कहती है कि इसको भाई गिफ्ट पैक से अलग निकाल के इसको बेच दो जैसे भी बेचना है। तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर का माल वहां पर भी बिकवा सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर भी खुश रहेगा, बिलिंग भी कराएगा और कंपनी के नजर में आप हीरो भी बन जाएंगे। देखो कुछ भी एक्स्ट्रा करने के लिए, अब मार्केट में कंपटीशन तो बहुत है, हर मार्केट में कंपटीशन है, हर चीज में कंपटीशन है, और कंपटीशन से जब आगे कोई बढ़ता है ना तो उसको थोड़ी बहुत बुद्धि ऐसी लगानी होती है जो 10-20 लोग ना लगा रहे हों, ऐसी बुद्धि लगानी होती है जिसमें खून पसीना भी जलता है, एक्स्ट्रा आपका एक्स्ट्रा टाइम भी लगता है, मेहनत भी लगती है, लेकिन ये तो निरंतर चलता रहेगा, तभी तो आप कंपनी की नजर में आओगे, तभी तो आप किसी बड़ी पोजीशन पे जाओगे। तो जो एक्टिविटी आपने की होगी उसको अपनी टीम को बताओगे, मोटिवेट करोगे, तभी तो दिमाग खुलेगा कि प्रोडक्ट ऐसे ऐसे बिक सकता है, ऐसे ऐसे टारगेट पूरा हो सकता है। तो फेस्टिवल सीजन की तैयारी अभी से करके चलें। ये मैंने कुछ चीजें बताई थी जो आपके काम आएंगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर भी करिए, लाइक भी करिए, और इसी तरह से आपको मैं कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन और कुछ ना कुछ नया चीज सिखाने की कोशिश करता रहूंगा।